फुल स्पीड में जाते हुए और हमारी बाइक है सो गाईज आज हम लोग जा रहे थे बंगला साहिब गुरद्वारा जिसके लिए हमने पटेल चौक मेट्रो स्टेशन से एक्जिटली और फॉर्स टाइम योलो बाइक एलेक्रिक वीकल ट्राय करते हुए फुल स्पीड में भगाते हुए हम लोग पहुच जाते है बंगला साहिब गुरद्वारा ये डिली के वन आफ दी एतिहासिक गुरद्वारों में से एक गुरद्वारा है जहां पे डेली के अप्रॉक्स 20,000 संगत मथटेक ने आती है और प्रकाश सब वाले टाइम तो संगत की काउंटिंग लाखों में पहुच जाती है ये गुरुद्वारे की हिस्ट्री साधे अठवे गुरु श्री कुरु हर क्रिशन रायजी से लिंक है पहले ये राजा जै सिंग का बंगला हुआ करता था सन 1664 में गुरु साहिब डेली आये थे तो वो इस बंगले में ही रु पहला हुआ है तो उन्होंने इसी बंगले में रुक के सब दिल्ली वासियों की सेवा करने का सोचा और सबको यहां के कुए का जल पहला के हील किया सबको हील करते करते वो खुद जोती-जोत समा गए थे आठ साल की उमर में ही तब से गुरु साहिब जी के लिए एक लाइन बूली जाती है श्रीहर क्रिशन टिया ये जिस दिठे सब दुख जाए आज भी यहां के जल को अमरित के समान माना जाता है जो की बड़े से बड़ा रोग काटने की शक्ती रखता है काफी संगत यहां के जल को बॉटल में भी भरके लेके जाती है ये ग्रदवारे का गुंबच प्योर गोल्ड का बना हुआ है जो की दूर से ही अलगी लिशकता है हम लोग यहां पे अच्छी से मथटे के दर्शन करके ग्रदवारे के बाहर जाते है जैसे ही बाहर जाते है यहां पर भजिये वाली की शॉप होती है जिसको देखके कमल को बहुत क्रेविंग होती है तो हम लोग यहां भजिये खाने रुख जाते है इनके पास प्रेट पकोड़ा और डिफरेंट टाइप अफ भजिये होते है जैसे आलू, मिर्ची, गोबी and so on उसके बाद हम लोग भजिये खाते है और फिर मैं कमल से रिव्यू लेता हूँ उसको काफी भजिये करारे लगते है और उसके बाद हम लोग खापी के सीधे जाते है है पढ़ेल चॉक मेटरी सेशन क्योंकि यह बाइक हमें वहीं पर समिट करनी थी वहां पहुचके समिट करने के पहले हम लोग पहले बाइक चिला के मस्ती करते है मैं फर्स टाइम बाइक चला रहा था, मैं को बड़ा मजा आ रहा था उसके बाद कमल भी इस बाइक को फर्स टाइम एक्सपिरियंस करते हुए यहां ट्राय करता है स्टार्टिंग में उसको बैलेंस की दिक्कत आई, लेकिन लॉंडा अपना चीता है, समाल लेता है अब देखो उसकी राइडिंग मिलते है आप से अगली वीडियो में जब तक के लिए रब राखा